नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Divya Gharelu upchar यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम आप सभी के बीच लेकर आए हैं giloy. मैं आज इसी से होने वाले फायदों के बारे में आप सभी को बताऊंगा। दोस्तों, आपने तो giloy के बारे में जरूर ही सुना होगा, शायद giloy के कुछ फायदे भी आप जानते होंगे। आयुर्वेद में इसे रसायन भी कहा गया है, जो हम सभी के स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को दूर करने में काफ़ी फायदे पहुंचाता है। दोस्तों, इस गिलोय के पत्ते का स्वाद कसैला, कड़वा और तीखा होता है। इस गिलोय का उपयोग वात, पित्त और कफ, भूख बढ़ाना, प्यास, जलन, डायबिटीज, कुष्ठ रोग, पीलिया रोग, बुखार, उल्टी, सूखी खांसी, हिचकी को दूर करने में, बवासीर, टीबी, मूत्र रोग, महिलाओं में शारीरिक कमजोरी, वीर्य का बढ़ाना तथा तेज दिमाग यानी बुद्धि के विकास में बहुत ही काम करता है। दोस्तों, giloy एक बेल है। ये आमतौर पर खाली मैदान, सड़क के किनारे, जंगल, पार्क, बाग बगीचे, पेड़ों यानी झाड़ियों, दीवारों पर उगने वाली वनस्पति है और इसे आयुर्वेद की दृष्टि से रोगों को दूर करने का सबसे उत्तम औषधि के रूप में गिना जाता है। तो आइए अब जानते हैं इससे होने वाले फायदों के बारे में। दोस्तों, आंखों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। दोस्तों, आप क्या करें कि 10 मिली गिलोय के रस में एक एक ग्राम शहद व सेंधा नमक मिलाकर खूब अच्छी तरह से खरल यानी पीस लें और इसे आंखों में काजल की तरह लगाएं। इससे अंधेरा छाना, चुभन, काला तथा सफ़ेद मोतियाबिंद रोग बिल्कुल रूप से ठीक हो जाता है। इसके अलावा गिलोय के रस में त्रिफला चूर्ण मिलाकर काढ़ा बनाएं और 10 मिली काढ़ा में 1 ग्राम पीपली चूर्ण व शहद मिलाकर सुबह शाम सेवन करें। आंखों की रोशनी इससे हमेशा हमेशा के लिए बरकरार रहती है। इसके अलावा फायदे नंबर टू, कान की बीमारी में बहुत ही फायदे पहुंचाता है। दोस्तों, इस गिलोय के ताज़े तने को पानी में घिस कर गुनगुना कर लें और इसे कान में दो दो बूंद दिन में दो बार डालें। इससे कान में मैल यानी गंदगी बाहर निकल जाती है और कान से स्पष्ट सुनाई देने लगती है। या कान में दर्द हो तो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा फायदे नंबर थ्री, हिचकी को रोकने में फायदेमंद। दोस्तों, गिलोय तथा सोंठ के चूर्ण को नसावर की तरह सूंघने से हिचकी बंद हो जाती है। फायदे नंबर चार, कब्ज में फायदेमंद। दोस्तों, गिलोय के 10 से 20 मिली रस के साथ गुड़ का सेवन करने से कब्ज से बहुत जल्द राहत मिलती है। इसके अलावा फायदे नंबर पाँच, बवासीर में बहुत ही काम करता है। दोस्तों, हरल, गिलोय और धनिया को बराबर भाग में लेकर आधा लीटर पानी में पका लें।
जब तक एक चौथाई पानी रह जाए तो खौला कर काढ़ा बना लें और इस काढ़े में गुड़ डालकर सुबह शाम पीने से बवासीर में बहुत जल्द राहत मिलती है, यानी लाभ मिलता है। इसके अलावा फायदे नंबर छः, डायबिटीज में फायदेमंद। 10 मिली गिलोय के रस को रोजाना सुबह शाम पीने से डायबिटीज, बात विकार होने वाली बुखार तथा टाइफाइड में लाभ मिलता है। इसके अलावा फायदे नंबर सेवन, कुष्ठ रोग में फायदेमंद। 10 से 20 मिली गिलोय के रस को दिन में दो से तीन बार कुछ महीनों तक नियमित रूप से पीने से कुष्ठ रोग में काफ़ी लाभ मिलता है। तो दोस्तों, आपको ये giloy ke fayde कैसे लगे? अगर अच्छे लगे हों तो आप एक लाइक और एक कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी को लेकर। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।